Diarrhoea का मतलब है दस्त लगना या फिर लूज मोशन होना। अगर दिन में तीन बार से ज़्यादा कोई मोशन पास करने के लिए जाता है तो इसे दस्त लगना कहा जाता है। ये बीमारी वायरल या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होती है, जिसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे अगर हम ठंडा खाना खाते हैं जो बिना ढका हुआ हो, या फिर गंदे हाथों से खाना खा लेते हैं, या फिर कोई इन्फेक्टेड खाना हम खा लेते हैं, तो उसकी वजह से हमारे बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन हो सकता है। इसके अलावा जो टाइफाइड के पेशेंट्स होते हैं उनमें भी दस्त लगने की प्रॉब्लम रहती है। जो लोग लग्जेटिव लेते हैं, यानी जिनको कब्ज़ रहती है और कब्ज़ के लिए जो लोग लग्जेटिव लेते हैं, जो दवाइयाँ लेते हैं, उसके ज़्यादा लेने की वजह से भी दस्त हो सकते हैं। जिन लोगों को फूड इंटॉलरेंस की बीमारी होती है, जैसे सीलियक डिजीज़ होती है जिसमें गेहूं से एलर्जी होती है, जौ और जई से एलर्जी होती है, लैक्टोस इंटॉलरेंस वाले पेशेंट्स में दूध और दूध से बनी हुई चीज़ों से एलर्जी होती है, उनमें दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें पच नहीं पाती है, उन लोगों में भी दस्त होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। डायरिया लगभग तीन से सात दिन तक रह सकता है। डायरिया के कारण बुखार हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, उल्टी भी हो सकती है और इसकी वजह से डिहाइड्रेशन होना एक मेन प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से पेशाब में कमी आ जाती है, यानी या तो दिन भर में पेशाब आता ही नहीं है या फिर बहुत कम मात्रा में आता है और जिसका कलर भी बहुत डार्क रहता है। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस भी हो सकता है, जिसकी वजह से डेथ भी हो सकती है, यानी शरीर में पानी के साथ साथ हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं शरीर में, हमारी सेल्स के लिए ज़रूरी होते हैं, हमारी बॉडी को नॉर्मल काम करने के लिए ज़रूरी होते हैं, उनकी भी कमी हो जाती है, जिसकी वजह से डेथ होने की संभावना हो जाती है। डायरिया की समस्या ज़्यादा बढ़ने पर पेशेंट चिड़चिड़ा फील करता है और स्टूल में ब्लड भी आ सकता है। स्किन जो होती है वो सूखी हो जाती है और आंखें अंदर धंस जाती है। डायरिया से बचने के लिए साफ़ सफाई का ध्यान रखें। खाना खाने से पहले अपने हाथों को साबुन से अच्छी तरह से साफ़ करें। शौचालय जाने के बाद भी अपने हाथों को साबुन से अच्छी तरीके से साफ़ करें और ठंडा खाना यानी बासी खाना नहीं खाएं, बिना ढका हुआ खाना भी नहीं खाएं और पीने के लिए साफ़ पानी का यूज करें। डायरिया होने पर हमारी बॉडी में डिहाइड्रेशन हो जाता है, यानी शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिसको रिस्टोर करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड चीज़ों का सेवन करना चाहिए, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, नींबू पानी पीना चाहिए, नारियल पानी, दाल का पानी, चावल का पानी या फिर छाछ और लस्सी भी हम इसके लिए ले सकते हैं। इसके अलावा खाने में हल्का खाना खाना चाहिए, जैसे खिचड़ी, दलिया, केला, जिनमें फाइबर्स ज़्यादा होते हैं और ज़्यादा मसालेदार और तेल वाली चीज़ें नहीं खाना चाहिए।
diarrhoea होने पर दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें खाने से diarrhoea और ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए दूध से बनी हुई चीज़ें नहीं खानी चाहिए। दही, लस्सी और छाछ जैसी चीज़ें अपन ले सकते हैं। अगर loose motion की शिकायत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जैसे स्टूल में ब्लड आ रहा है या फिर डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो डॉक्टर को दिखाकर मेडिसिन ज़रूर लेना चाहिए। इससे अगर बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस और डिहाइड्रेशन हो गया है तो ड्रिप लगाकर उसको मेंटेन किया जा सकता है और दवाइयों से diarrhoea को ठीक किया जा सकता है। ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो को लाइक करें, Share करें, आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट्स करें, चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी हेल्दी।